नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान संविदा कर्मी न्यूज़ के तहत बहुत ही काम की जानकारी, महत्वपूर्ण अपडेट है। और इस अपडेट में नियमितीकरण को लेकर के contractual to civil post rules 2022 हैं, उनको लेकर के एक मीटिंग का आयोजन किया गया था। कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था और उसमें आप लोगों को बताया था चौवालीस हज़ार जो संविदा कर्मी हैं उसको नियमित करने के लिए क्या कर रही है सरकार। कल की जो जानकारी थी, हालाँकि वो तो फेक ही थी, आज भी कह रहा हूँ, लेकिन अब जो अपडेट प्राप्त हुआ है दोस्तों, आज की डेट का है। सबसे अहम बात तो ये है, हम उस अपडेट पर चर्चा करेंगे, साथ ही बताने वाले हैं कि संविदा कर्मियों को लेकर के जो बैठक सरकार और जो अधिकारी कर रहे हैं संबंधित विभागों के, उनके बीच क्या कुछ अपडेट आया है। बहुत ही काम की जानकारी है इसमें। चिकित्सा, शिक्षा, मनरेगा, मदरसा, पैरा टीचर, कृषि, जो, जो भी डिपार्टमेंट्स हैं उन सबको लेकर के अपडेट है। लॉन्ग वीडियो हो सकता है 10 से 12 मिनट का, लेकिन आप लोगों को पूरा देखना है, कंप्लीट देखना है। आपको अच्छा लगे अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करना है। सरकार जल्द देगी तोहफा। मैंने कल के वीडियो में भी कहा था कि जिनकी 5 साल की सेवा हो चुकी है उनको कम से कम यहाँ पर टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, और वही करने जा रही है सरकार। सबसे पहले तो हम बताएँ दोस्तों, ये लेटर है। सबसे पहले आप लोग इसमें डेट देख लीजिए, 13 अक्टूबर 2022। बैठक कार्रवाई विवरण, राजस्थान सरकार कार्मिक विभाग के फाइव जो डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से मुख्य सचिव यानी कि जो हमारी चीफ सेक्रेटरी हैं उषा शर्मा जी, उनकी अध्यक्षता में 10/10/2022 को यानी कि 10 अक्टूबर को Rajasthan contractual to civil post rule 2022 के संबंध में विभिन्न विभागों में कार्यरत संविदा कर्मियों को इन नियमों में लाने के संबंध में की गई कार्रवाई की समीक्षा बैठक शासन सचिवालय स्थित समिति कक्ष संख्या 1 में आयोजित की गई और बैठक में कौन-कौन लोग उपस्थित रहे वो विवरण यहाँ पर इन्होंने दिया है। तो बैठक में काफ़ी सारे जो अधिकारी हैं, शासन सचिव हैं, मेन जो मुखिया हैं उन डिपार्टमेंट्स के आला अधिकारी हैं, वो मौजूद रहे। तो हेमंत गेरा जी हैं, प्रमुख शासन सचिव है कार्मिक विभाग डीओपी के। चिकित्सा विभाग की तरफ से डॉक्टर पृथ्वीराज शासन सचिव चिकित्सा विभाग, रोहित गुप्ता शासन सचिव वित्त विभाग, श्रीमती अनुपमा राजीव बिजलानी, ये यहाँ पर देखिए पंचायती राज के अधिकारी मौजूद थे। इकबाल खान संयुक्त शासन सचिव चिकित्सा शिक्षा विभाग, आशीष गुप्ता, जमील कुरैशी अल्पसंख्यक विभाग के तमाम जो हैं मदरसा के, कृषि के, वित्त के, सारे के सारे जो थे ये मौजूद रहे। अब इसमें क्या हुआ है दोस्तों, जो बैठक में चर्चा की गई, बैठक में क्या कुछ किया गया इन अधिकारियों के द्वारा मुख्य सचिव की अध्यक्षता में, वो इन्होंने बताया है। तो वो काम का है यहाँ पर। सबसे पहले हम बात करें तो चिकित्सा विभाग की, शासन सचिव चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग ने प्रगति की जानकारी देते हुए अवगत कराया कि एनएचएम चिकित्सा शिक्षा विभाग जिसमें मेडिकल एजुके कॉलेज आ जाते हैं, Rajasthan state health insurance agency और राजस्थान राज्य स्वास्थ्य परिवार कल्याण संस्थान यानी कि सीफू के एकीकृत कैडर सृजन के प्रस्ताव को वित्त विभाग को प्रेषित किया जा चुका है। यानी कि ये जो अलग अलग है, एनएचएम है, चिकित्सा शिक्षा है, Rajasthan state health insurance agency है, राज्य सिफू है, इन सब का एक एकीकृत कैडर बनाया जाएगा, एक कैडर बना दिया जाएगा इनका। इनके लिए जो है प्रस्ताव है वित्त विभाग को भेजे जा चुके हैं। अध्यक्ष महोदय ने शासन सचिव वित्त विभाग को स्वास्थ्य विभाग से प्राप्त उक्त पत्रावली पर आगामी 10 दिन में कार्रवाई पूर्ण करने के निर्देश भी दिए हैं। तो जो अध्यक्ष महोदय का मतलब है यहाँ पे मुख्य सचिव जो हैं हमारी उषा शर्मा जी हैं, उनके द्वारा इन्होंने कहा है वित्त विभाग के सेक्रेटरी को कि जो स्वास्थ्य विभाग से आपके पास जो फाइल गई है उसको 10 दिन में पूरा कर दीजिए। साथ ही चिकित्सा शिक्षा विभाग के पदों में चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रेषित प्रस्तावों में ही शामिल हो जाने के कारण भविष्य में होने वाली बैठकों में इस विभाग को नहीं बुलाए जाने के निर्देश भी प्रदान यहाँ पे किए हैं। और साथ ही ये भी कहा गया है कि चिकित्सा शिक्षा जो विभाग है वो चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रेषित जो प्रस्ताव हैं उनको ही शामिल कर लिया जाएगा, तो भविष्य में चिकित्सा शिक्षा को इस तरीके की बैठक की कार्रवाई में भाग लेने के लिए कोई भी निर्देश यहाँ पे नहीं दिए हैं कि उनको कहा कि आप नहीं आए। इसी तरीके से दोस्तों इन्होंने पंचायती राज विभाग में बताया है कि 5906 संविदा कार्मिकों को नियमानुसार वर्गीकरण पूर्व में सर्जित 7944 और चार हज़ार चार सौ बानवे जो पदों सहित कुल बारह हज़ार चार सौ छत्तीस पदों के सर्जन में मानदेय निर्धारण के संबंध में पत्रावली वित्त विभाग को भेजी गई। ये मनरेगा के बारे में कहा गया है कि भाई हमने 5906 तो कार्यरत हैं और उसके बाद हमने सृजित किए हैं पूर्व में जो पहले के सृजित पद थे वो सात हज़ार नौ सौ चौवालीस थे और चौवालीस सौ बानवे जो पद हैं इस इन तरीके से इन दोनों को जोड़ लें तो बारह हज़ार चार सौ छत्तीस जो पद हैं मनरेगा के हैं उनके वेतन यानी कि मानदेय निर्धारण करने के लिए हमने पत्रावली वित्त विभाग को भेजी गई है। ठीक है, तो इन्होंने कहा है कि पंचायती राज विभाग में आठ हज़ार जो दो सौ चौरानवे संविदा कार्मिकों के संबंध में प्रगति है, तो इसमें संपूर्ण जानकारी उपलब्ध नहीं हो पाई, इसमें एक ही बैठक शीघ्र यहाँ पर विभाग ने करने के निर्देश दिए हैं। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बताया है शिक्षा विभाग ने कि कुल कार्यरत इकतीस हज़ार नौ सौ सत्तर संविदा कर्मियों का शैक्षणिक योग्यता, आयु और आरक्षण प्रावधान के अनुरूप वर्गीकरण कर उसके आधार पर आगामी कार्रवाई हेतु सहमति प्राप्त करने के लिए पत्रावली सात नौ दो हज़ार बाईस को भेजी जा चुकी है वित्त विभाग को। उन्होंने यह भी अवगत कराया कि चार सौ लोक जुम्बिश कार्मिकों को संविदा सेवा नियम 2022 के अंतर्गत दिए जाने वाले परिलाभों की तुलना में अधिक लाभदेय होने के कारण इन पर संविदा कॉन्ट्रैक्चुअल जो रूल्स हैं उनमें अडोप्ट इनको नहीं किया जाएगा। अब देखिए लोक जुम्बिश कर्मचारियों के लिए क्या चीज़ है कि भाई इनको संविदा सेवा नियमों में शामिल करेंगे तो उससे पहले ये चार सौ संतानवे जो लोक जुम्बिश कर्मचारी हैं इनको पहले से ही संविदा सेवा नियमों से ज़्यादा जो पैसा है या जो भी सुविधाएं हैं वो मिल रही हैं, तो इसलिए इनको संविदा सेवा नियमों में शामिल नहीं किया जाएगा। बाकी के लिए इन्होंने काम कर रखा है और वित्त विभाग को जो प्रस्तावली है, सॉरी पत्रावली है वो भेजी जा चुकी है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर देखिए, इस संबंध में शासन सचिव वित्त विभाग ने शिक्षा विभाग की प्रगति की हुई जानकारी देते हुए बताया कि पत्रावली पर स्वीकृति उच्च स्तर पर विचाराधीन है, जल्द ही इस पर निर्णय ले लिया जाएगा। इसी तरीके से अल्पसंख्यक मामलात विभाग जो है, मदरसा जो पैरा टीचर्स हैं उनमें, तो इन्होंने बताया कि पाँच हज़ार पाँच सौ छप्पन शिक्षा सहयोगियों सहित कुल बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे पदों के सृजन हेतु पत्रावली तीस तारीख को यानी तीस सितंबर को भेज दी गई है, ठीक है, और इसके भी इसी माह में निस्तारण करने के निर्देश यहाँ पे दे दिए गए। इसी तरीके से दोस्तों सूचना एंड प्रौद्योगिकी जो विभाग है इसमें बताया गया है कि इसमें दस और पाँच संविदाकर्मी न्यायालय आदेश से कार्यरत हैं, जिनके संबंध में न्यायालय के निर्णय के उपरांत ही कार्रवाई की जा सकेगी। इनमें भी आगे इनको भी नई बैठक में नहीं बुलाया जाएगा। इसी तरीके से कृषि विभाग तथा कला साहित्य संस्कृति और पुरातत्व विभाग में क्रम से चौदह और एक यानी कि इन चारों पांचों विभागों में पंद्रह कर्मचारी कार्यरत हैं, तो इनके संबंध में प्रगति रिपोर्ट नहीं प्रेषित की गई है, इनको जल्द से जल्द प्रगति रिपोर्ट प्रेषित करने के निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं। अब ये कहानी तो मैंने आप लोगों को सुन करके इसमें पढ़ करके बता दी है, अब इसको आसान भाषा में क्या कह-, कहते हैं वो सुन लीजिए। देखिए दोस्तों, जो कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स हैं, संविदा सेवा नियम दो हज़ार बाईस हैं, उनमें सभी संविदा कर्मियों को लाने के लिए संबंधित जो विभाग हैं उन्होंने नियम कायदे कानून जो कुछ उनको करना था वो करके उन्होंने वित्त विभाग को भेज दिया। अब वित्त विभाग जब इन पर सहमति दे देगा, ठीक है, जब वित्त विभाग फाइल्स क्लियर कर देगा तो क्या है, चिकित्सा, शिक्षा, मदरसा पैरा टीचर्स, इन सबको क्या करेंगे लोग, संविदा सेवा नियमों में शामिल कर लेंगे। संविदा सेवा नियमों का फ़ायदा ये है कि कम से कम आप लोगों का वेतन बढ़ जाएगा, बीस से इक्कीस हज़ार हो सकता है। इसके अलावा एक नियत आप लोगों की नौकरी हो जाएगी, ऐसा नहीं जैसे चिकित्सा में होता है दो महीने करा लिया फिर छोड़ दिया, तो एक निश्चित टाइम बाउंडेशन होगा, छुट्टियां आपको मिलेंगी, आपको मातृत्व अवकाश मिलेगा फीमेल्स हैं तो। इसके अलावा मेडिक्लेम पॉलिसी भी है, एनपीएस आप लोगों को काटा जाएगा, आप लोगों का जो वेतन है पाँच परसेंट हर साल बढ़ेगा, यानी कि बीस हज़ार मिल रहा है अगले साल उसमें पाँच परसेंट बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से सारे के सारे चीज़ें इसमें होंगी। और जब पाँच साल की सेवा हो जाएगी तो आप लोगों को एक स्क्रीनिंग कमेटी होगी पाँच लोगों की, वो आप लोगों को परमानेंट भी कर सकती है। तो ये अच्छा अपडेट है आप लोगों के सामने। जो बैठक दस तारीख को हुई उसका विवरण हमने बता दिया है। और कल भी मैंने इस वीडियो में जो मैंने डाला था उसमें यही कहा था कि दोस्तों कार्रवाई चल रही है कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में लाने के लिए तमाम संविदा कर्मियों को, और जल्दी अपडेट मिलेगा। तो संभवतः इस महीने नहीं तो अगले महीने जो है ये कॉन्ट्रैक्चुअल्स जो रूल्स हैं इसमें काफ़ी सारे जो अभ्यर्थी हैं जो संविदा के रूप में लगे हैं उनको खुशखबरी मिल सकती है। आप लोग लगे रहें, जिनको काम करना वो लगे रहें आराम से। तो ये जानकारी थी दोस्तों। पूरा कहने का मतलब ये है, चाहे चिकित्सा हो, चाहे शिक्षा हो, चाहे मदरसा पैरा टीचर्स हो, चाहे मनरेगा हो, इन सब के लिए कार्रवाई जो है, फाइल्स का जो अनुमोदन है वित्त विभाग को भेजा गया है। अब फाइनेंस जो कमीशन है, वित्त विभाग जो है उनको पढ़ेगा, उन पे जो भी लीगल ओपिनियन उनको लेनी है वो लेगा, विधिक राय ली जाएगी, तमाम चीज़ों पर चर्चा होगी और उच्च स्तर के जो अधिकारी हैं वित्त विभाग के वो इन पर निर्णय लेंगे और जल्दी आप लोगों को उस निर्णय का भी हम जानकारी ज़रूर देंगे। तो ये जानकारी थी दोस्तों। कहने का मतलब ये है गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए। कम से कम मैं खुश ज़रूर होऊंगा जिस दिन इन इतने सारे लोगों को कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में डाल दिया जाएगा, कम से कम वेतन ज़रूर बढ़ जाएगा दोस्तों। बाकी कुछ बढ़े ना बढ़े, वैसे संविदा सेवा नियमों के लिए मैंने सत्रह अट्ठारह मिनट के दो तीन वीडियो अपलोड कर रखे हैं, आप लोग देख सकते हैं चैनल के सर्चिंग में जा कर के, तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन इससे क्या होगा, वेतन बढ़ जाएगा, और वेतन बढ़ेगा तो कम से कम दाल रोटी का जो खर्चा है ना वो आप लोग अच्छे से कर सकते हैं। अब सात हज़ार नौ सौ में तिरसठ सौ रुपये में क्या कर चलता है चिकित्सा विभाग में या अन्य विभागों में भी हम बात करें तो, पंचायत सहायकों की हम बात कर ले तो उनको बहत्तर सौ तिहत्तर सौ रुपये दिए जाते हैं, क्या चलता है। लेकिन सबकी मजबूरियां हैं, गृह गृहस्थी सभी को चलानी होती है, इस तरीके से लोग ज्वाइन करते हैं। बेरोजगारी का आलम बहुत ज़्यादा है, ये भी बहुत बड़ी वजह है। इसलिए दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल के लिए इतना ही। आप लोग बने रहें हमारे चैनल के साथ। चैनल आपको आज कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। जय हिंद आप सभी का, जय हिंद, जय भारत।